Hello everyone, welcome to evergreen study. तो आज के वीडियो के अंदर हम क्लास सेवन्थ की political science का chapter number second, roleofgovernmentinhealth, कि हमारी जो हेल्थ होती है उसमें गवर्नमेंट का क्या रोल होता है, हम इस वीडियो के अंदर हम वही जानेंगे। तो चलते हैं अपनी वीडियो की ओर। तो हमारे जो चैप्टर का नाम है हेल्थ। हेल्थ होती क्या है? हेल्थ का मतलब होता है कि हम कोई भी हमें बीमारी ना हो और कोई भी हमें चोट ना लगी हो, इससे हमें क्या है, हमारी हेल्थ वो फिट रहेगी। बट इसके अलावा भी बहुत सारे फैक्टर होते हैं जो कि हमारी हेल्थ इस पर डिपेंड होती है कि हमें कोई भी डिसीज़ बीमारी ना हो। इसके अलावा हम, हमें क्या है, क्लीन वाटर मिले, मतलब कि मैं बोल दूँ मैं एक हेल्थी हूँ, हेल्थी पर्सन हूँ, तो बट मैं रेगुलर क्या है, गंदा पानी पी रही हूँ, मैं गंदे इन्वायरमेंट में रह रही हूँ, गंदा फूड खा रही हूँ, तो अभी तो नहीं मुझे वो, अ, बीमारी क्रिएट होगी उससे, लेकिन आने वाले समय में मुझे बीमारी हो सकती है। तो इसके अलावा हेल्थ में क्या आता है, हमें कोई भी बीमारी ना हो, कोई भी हमें चोट ना लगे, और इसके अलावा हम जो क्लीन वाटर मिलता रहे, क्लीन फूड मिलता रहे, और जो हमारा इन्वायरमेंट है वो भी क्लीन हो, जिससे कि हमारी जो हमा-, हमारी बॉडी है वो इनएक्टिव हो जाती है कई बार, जैसे हम गंदा खाना खा लेते हैं, तो इन चीज़ों से भी हम फ्री फ्रॉम रहें। ये होता है हेल्थ का मतलब। तो एक मिनट दोबारा, अ, कर डिफाइन कर देते हैं आपको। हेल्थ का मतलब होता है कि हमें कोई भी बीमारी ना हो, कोई भी इंजरी ना हो, और इसके अलावा हमें हमेशा साफ़ पानी मिले, हमेशा साफ़ फूड मिले, हमारा इन्वायरमेंट फ्री रहे, जिससे कि हमें कोई भी डलनेस ना हो, कोई भी हम इनएक्टिवनेस ना रहे, इन सारी चीज़ों से। तो ये होता है हेल्थ का मतलब। Health care in India, India के अंदर हेल्थ केयर कैसे हो, अच्छा हो सकता है? तो हेल्थ केयर हमारे किस पे डिपेंड होता है, जितने हमारे यहाँ पर हॉस्पिटल्स होंगे, कितने जितने हमारे हेल्थ सेंटर्स होंगे, जितनी लैब होंगी, लैब टेस्टिंग मतलब जहाँ पर हमारा शुगर टेस्ट होता है, हमारा ब्लड टेस्ट होता है, ये भी अच्छा हो, एम्बुलेंस सर्विस अच्छी हो, और उसके साथ ही ब्लड बैंक भी हो, मतलब कि हमारे यहाँ पर जितने भी हमारे खून होते हैं, ए पॉजिटिव बी पॉजिटिव ये होते हैं, ये भी हमारे लार्ज अमाउंट में इनका ब्लड बैंक प्रोवाइड हो। इसके अलावा वर्कर्स भी लार्ज अमाउंट में हो, नर्स डॉक्टर्स हो अच्छे, और हेल्थ प्रोफेशन हो, एडवाइज़र हो हेल्थ, तो इन सब पे डिपेंड होता है हमारा हेल्थ केयर सिस्टम। और इसके साथ ही हमें मेडिसिन्स वगैरह, हमारी टैबलेट, इक्विपमेंट्स, मतलब हमारे टूल्स होते हैं जैसे सीजर, बैंडेज, ये सारी भी अच्छी क्वांटिटी में हमें मिल जाए तो इससे हमारा जो हेल्थ केयर सिस्टम है वो अच्छा हो सकता है। इन पे डिपेंड करता है इंडिया का हेल्थ केयर सिस्टम। बट अब इंडिया के अंदर देखते हैं हेल्थ सिस्टम के अंदर कैसा है। तो first, India has a large number of medical college. हमारे यहाँ पर लार्ज नंबर में मेडिकल कॉलेज है, उसके तीस हज़ार क्वालिफाइड डॉक्टर्स हैं, वो तीस, अ, जो तीस हज़ार डॉक्टर नए डॉक्टर्स बनते हैं हमारे इन इंडिया के अंदर, जो कि अदर कंट्री में इतना देखने को नहीं मिलेगा, बट इंडिया के अंदर, अंदर होता है। लार्ज प्रोड्यूसर ऑफ डॉक्टर है इंडिया।
उसके साथ ही हमारे यहाँ पर हेल्थ केयर फैसिलिटी में सबसे पहले हमारे यहाँ पर नाइनटीन फिफ्टी में two seven hundred seventeen government hospital थे। वहीं आज के समय में हर साल बढ़ रहे हैं। तो आज के समय में यहाँ पर हमारे इंडिया में twenty three thousand five hundred eighty three hospitals है। तो इसकी जो अमाउंट है वो दिन पे दिन इंक्रीज़ होती जा रही है, आप देख लो। तो यहाँ पर हमारे मेडिकल टूरिस्ट जो अदर अदर कंट्रीज़ से डॉक्टर बन के आते हैं हमारे यहाँ पर, इससे भी हम इंडिया के अंदर सर्विस देख ले कितनी अच्छी है। उसके साथ ही जो हमारे यहाँ पर मेडिसिन है वो लार्ज अमाउंट में इंडिया के अंदर बनती है। बट हमारे यहाँ पर, यहाँ तो अच्छाई देख ली इंडिया के अंदर क्या क्या अच्छाई है। डॉक्टर्स हर साल बहुत ज़्यादा बनते हैं, हॉस्पिटल भी इंक्रीज़ हो रहे हैं डे बाय डे, मेडिकल जो टूरिस्ट लोग भी आ रहे हैं और इंडिया बहुत ज़्यादा क्या है मेडिसिन वगैरह भी बना रहा है। बट इंडिया की क्या ख़राब है, यहाँ पर जो गवर्नमेंट जो डॉक्टर हैं बनते हैं ना, वो रूरल एरिया से भी आते हैं, लेकिन वो क्या है अर्बन एरिया में सेटल हो जाते हैं, जिसमें कि हमें ज़्यादातर डॉक्टर्स हम अर्बन एरिया में मिलेंगे, रूरल एरिया में हमें इतने नहीं देखने को मिलते। रूरल एरिया होता है गाँव वगैरह का एरिया, वहाँ पर हमें नहीं मिलेंगे, बट इन अर्बन होता है शहर, शहर में हमें बहुत ज़्यादा लार्ज अमाउंट में डॉक्टर मिल जाते हैं। About five lakh people die हो, मतलब हर साल पाँच लाख लोग मर जाते हैं टीबी की बीमारी से। टीबी बीमारी होती है उसके कारण पाँच, जो पाँच लाख लोग हैं वो मर जाते हैं। मलेरिया से टू मिलियन लोग मर जाते हैं। तो ये हर साल ऐसी ही रिपोर्ट आती है कि दिन पे दिन क्या है इंक्रीज़ हो रही है ये बीमारी। जित कि आप देखते हो यहाँ पर गवर्नमेंट हॉस्पिटल भी इंक्रीज़ हो रहे हैं, बट क्या है वो बीमारी भी ज़्यादा ही इंक्रीज़ हो रही है। उसके साथ ही हमारे यहाँ पर कम्युनिकेबल डिसीज़, कम्युनिकेबल डिसीज़ किसे बोला जाता है? कम्युनिकेबल डिसीज़ उन्हें बोला जाता है जो कि एक पर्सन से दूसरे पर्सन नॉर्मली फैल जाती है। जैसे कोविड नाइन्टीन था, वो ईजिली एक पर्सन से दूसरे पर्सन तक फैल जा रहा था, तो इसे कम्युनिकेबल डिसीज़ मानते हैं। तो वो कम्युनिकेबल डिसीज़ है वो ट्वेंटी वन परसेंट क्या है हमारी इंडिया में वाटर से फैलती है। वो कौन सी कौन सी बीमारियाँ वो है डायरिया हो गई, हेपेटाइटिस हो गई, कुछ बीमारियाँ जो वाटर के कारण फैलती हैं। ये वाटर में कीड़े वगैरह होते हैं, डेंगू वगैरह होते हैं, तो इनसे ही क्या है बीमारियाँ फैल रही हैं हमारी। और यहाँ पर इंडिया में क्या है, जो गरीब बच्चे होते हैं उन्हें पांच न्यूट्रिएंट्स होते हैं, कार्बोहाइड्रेट होता है, प्रोटीन होता है, फैट होता है, विटामिन्स होते हैं और मिनरल्स होता है। इन्हें पांचों क्या है प्रॉपर मैनर में नहीं मिल पाता, जिससे कि बच्चे क्या माल न्यूट्रिशन हो जाते हैं, क्योंकि उन्हें भरपूर खाना नहीं मिल पाता। तो हमारे यहाँ पर ये बीमारी भी देखने को मिलती है कि बच्चे क्या है नॉर्मल एज में क्या है वो फिट नहीं हो पाते किसी आ, मतलब कि वो हेल्थ उनकी अच्छी नहीं होती है। तो ये चीज़ क्या हमारी इंडिया के बारे में बुराई थी, वहीं ये चीज़ हमारी इंडिया के बारे में अच्छाई थी। तो अब हम चलते हैं हम नेक्स्ट टॉपिक में।
अब हमने ये तो देख लिया कि हमारे इंडिया के अंदर क्या क्या फैसिलिटी अच्छी हैं, बुराइयाँ हैं, लेकिन अब हम देखेंगे कि किस प्रकार से पब्लिक हेल्थ सिस्टम होते हैं हमारे यहाँ पर और प्राइवेट होते हैं। पब्लिक होते हैं जहाँ पर क्या होता है, हमारी जो गवर्नमेंट होते हैं उसके अंडर काम करते हैं, क्योंकि वो गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स होते हैं। तो हमारे पब्लिक हॉस्पिटल्स होते हैं, पब्लिक मतलब गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स होते हैं, वो लार्ज अमाउंट में डॉक्टर होते हैं, क्लिनिक होते हैं और हॉस्पिटल्स होते हैं, आप देखते हो। पब्लिक हेल्थ सिस्टम होता है, एक सिस्टम होता है जिसके अंडर वो काम करते हैं, गवर्नमेंट के अंदर काम करते हैं। आपको पता है गवर्नमेंट के अंडर ही काम करते हैं वो, क्योंकि क्या है गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स के पैसे हम नॉर्मल पीपल तो लेस अमाउंट में अपना काम करवा लेते हैं, बट वो काम कैसे करते हैं इतने सारे, वो इतने बड़े बड़े हॉस्पिटल्स, उन डॉक्टर को फीस कौन देता है? उनको देती हैं टैक्स, हम टैक्स पे करते हैं गवर्नमेंट को। जैसे टूल टैक्स में हमने कुछ टैक्स पे कर दिया, हमें कुछ चीज़ खरीद रहे हैं हम, हमने टैक्स पे कर दिया गवर्नमेंट को, तो उनको क्या करेगी गवर्नमेंट, उन पैसे को वो अच्छी काम के लिए लगाएगी। जैसे कि गवर्नमेंट हॉस्पिटल बनवा दी, आर्मी के अं-, काम कर दिया उन्होंने, तो ये काम क्या है, हम तो फीस नहीं देते आर्मी को, बट कौन फीस देता है उन्हें, गवर्नमेंट देते हैं। तो गवर्नमेंट कैसे देती है कि नॉर्मल जो पीपल होते हैं वो टैक्स पे करते हैं गवर्नमेंट को। जैसे हम इलेक्ट्रिसिटी बिल पे करते हैं तो उसमें क्या कुछ टैक्स होता है जो गवर्नमेंट के डायरेक्ट जाता है, तो उनको क्या गवर्नमेंट इन कामों में लगाती है। However, even after having public health system, the government is not able to provide proper health care facility to people. Government hospital बहुत बड़े होते हैं, आपने नॉर्मल देखा हो, लेकिन क्या वो अच्छी सी क्या है फैसिलिटी प्रोवाइड नहीं कर पाते किसी भी नॉर्मल पर्सन को। जैसे कि आपके यहाँ पर स्टोरी दी गई है, एक अमन की है और एक राजन है। अमन है वो पुअर फैमिली से बिलोंग करता है, बट राजन है वो अमीर फैमिली से बिलोंग करता है। दोनों को ही सेम बीमारी है, अमन और राजन को दोनों को वायरल फीवर होता है। तो अमन है वो गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जाता है क्योंकि वो पुअर है, और राजन है वो प्राइवेट हॉस्पिटल में जाता है क्योंकि वो अमीर है। तो अमन को क्या है, दोनों को वायरल फीवर होता है, तो अमन को क्या है लार्ज बहुत लंबी लाइन में खड़े होकर अपना इलाज करवाना पड़ता है। बट राजन को क्या है अच्छे से डॉक्टर बात करते हैं, उन्हें जब भी जाते ही उनकी अपॉइंटमेंट होती है और वो फिक्स हो जाती है और गवर्नमेंट जो डॉक्टर है उनसे ईजिली मिल लेती हैं। दोनों को क्या बोला जाता है कि आप ब्लड टेस्ट करवाओ। तो अमन भी ब्लड टेस्ट करवाता है गवर्नमेंट हॉस्पिटल में, तो अमन से वो अच्छी तरीके से बात नहीं कर रहे थे, बट क्या है राजन से जब जो नर्स थी वो ब्लड ले रही थी, उसका ब्लड टेस्ट कर रही थी, तब क्या होता है वो अच्छी तरीके से बात कर रही होती है। अमन को बोला जाता है कि आपको जो ब्लड टेस्ट है, आपकी रिपोर्ट है वो तीन दिन के बाद मिलेंगी, बट राजन को वो पंद्रह मिनट में मिल जाती हैं।
कितना डिफ्रेंशिएट है। वहीं अमन को तीन दिन के बाद मिलती है, उसको पंद्रह मिनट के बाद मिलती है। लेकिन इनमें क्या है, गवर्नमेंट हॉस्पिटल में उसको एक सौ पचास रुपये लगे थे पूरी फीस, और राजन को प्राइवेट हॉस्पिटल में गया तो उसको लगे थे three thousand five hundred rupees Rajan के लगे थे। तो ये गवर्नमेंट और प्राइवेट हॉस्पिटल्स की बात होती है, लेकिन क्या है, हमें फैसिलिटी तो मिल जाती है गवर्नमेंट हॉस्पिटल में, लेकिन बहुत लंबी लाइन लगनी पड़ती है, हमें बहुत टाइम वेस्ट करना पड़ता है अपने गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स को लेकर। Public and private health care system. अब हमने पब्लिक जो गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स होते हैं, प्राइवेट हॉस्पिटल, उनको देख लेते हैं। The public health system service chain of health centre and hospital run by government. मैंने आपको बताया जो पब्लिक हॉस्पिटल्स होते हैं किसके अंडर काम करते हैं, वो गवर्नमेंट के अंडर काम करते हैं, क्योंकि हम जो गवर्नमेंट होते हैं वही तो पैसे देते हैं उनको। They are link together so they have cover both rural and the urban area. हम देख लेते हैं हमारे जो हॉस्पिटल्स होते हैं वो रूरल एरिया में भी होते हैं, गाँव वगैरह में होते हैं और अर्बन एरिया में भी होते हैं। हमारे हॉस्पिटल्स जो हमारे शहर में भी होते हैं, तो इन दोनों को ही कवर करके रखते हैं। सबसे पहले हमारे विलेज लेवल पे होते हैं कुछ गवर्नमेंट हॉस्पिटल होते हैं। At the village level they are the health health centre, they are nurse होती हैं और हेल्थ वर्कर्स होते हैं, कुछ ही होते हैं जो कि छोटी मोटी बीमारियां देखते हैं। आप जैसे कि आपने आप गांव वगैरह में रह रहे हो तो कई बार क्या होता है, जो गौर जो गवर्नमेंट हॉस्पिटल होते हैं वो छोटी मोटी बीमारी ही चेक करते हैं हमारी और बोल देते हैं ये थोड़ी ज़्यादा क्रिटिकल जो सिचुएशन है आपको बड़े हॉस्पिटल में जाना पड़ेगा। तो ये होता है रूरल एरिया जो कि प्राइमरी हेल्थ सेंटर बोला जाता है। और फिर होता है डिस्ट्रिक्ट लेवल। तीन लेवल पे होते हैं हमारे गवर्नमेंट हॉस्पिटल, जो हमारे एक विलेज लेवल पर होते हैं, एक डिस्ट्रिक्ट लेवल पे होते हैं जो कि डिस्ट्रिक्ट होते हैं, पूरे ज़िले का एक हॉस्पिटल होता है। और एक लार्ज सिटीज़ में जैसे दिल्ली हो गई, दिल्ली एक लार्ज सिटी है तो वहाँ पर होते हैं, तो ये बड़े हॉस्पिटल होते हैं। यहाँ पर बहुत ज़्यादा बड़े बड़े डॉक्टर्स होते हैं जो कि एक स्पेशल डॉक्टर होता है हर एक के, जैसे कि हमें मलेरिया का अलग डॉक्टर मिलेगा, डेंगू का अलग मिलेगा, ये कुछ अलग अलग बीमारियां होती हैं, उनके टीबी का अलग मिलेगा, ये सारी जो बीमारी होती है इनका स्पेशल एक डॉक्टर होता है, हर एक का अलग अलग होते हैं। बट यहाँ पर हम दोनों जगह देखें तो यहाँ पर क्या है, एक ही डॉक्टर होते हैं जो सभी बीमारियों को देखते हैं। ये हमने देख लिया गवर्नमेंट हॉस्पिटल का। अब हम देखते हैं कि हम पब्लिक क्यों बोलते हैं इसको, पब्लिक हॉस्पिटल क्यों बोलते हैं? क्योंकि पब्लिक हॉस्पिटल इन्हें इसलिए बोला जाता है क्योंकि गवर्नमेंट इनको बनाती है और गवर्नमेंट के अंडर ही काम करते हैं। और इन्हें पब्लिक इसलिए बोला जाता है क्योंकि क्या होता है, विदाउट एनी डिस्क्रिमिनेट, कि कोई भी भेदभाव किए बिना कोई भी सिटीज़न है इंडिया का या फिर बाहर का, वो नॉर्मली आके इलाज करवा सकता है अपना और बिल्कुल लो कॉस्ट में या बिल्कुल फ्री ट्रीटमेंट करवा सकता है।
इसलिए इनको पब्लिक हॉस्पिटल बोला जाता है कि विदाउट एनी डिस्क्रिम आप कोई भी कास्ट से बिलोंग करता हो, आपकी क्रीड कोई भी हो, आपकी कोई भी आप हो, रिच हो, पुअर हो, लोअर क्लास हो, अपर क्लास हो, विदाउट एनी डिस्क्रिमिनेट आपसे आपका इलाज हो सकता है गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में। The function of public health service, हमारी जो पब्लिक हेल्थ सर्विस होती है इस पर क्या आ, हम फंक्शन क्रिएट करते हैं, हमारे पब्लिक हॉस्पिटल होते हैं, आपको पता है। The function of public health service is take action prevent the, वो क्या है हमारी जो डिसीजेज होते हैं, हमारी बीमारी होते हैं, उनको फैलने से रोकती है। जैसे कोई भी हमें बीमारी हो गई, जैसे मैं मुझे टीबी की बीमारी है बीमारी है तो मैं क्या करूँ, गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जाऊँगी, वो मेरा इलाज करेंगे विदाउट एनी डिस्क्रिमिनेट। जैसे टीबी का, मलेरिया का, जो बीमारी होते हैं उनका इलाज करेंगे। The government must safeguard the जो गवर्नमेंट की क्या है एक रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि वो क्या करे लोगों की, आ हमारे एक फंडामेंटल राइट होता है twenty one, right to life, हमें अब जीने का पूरा पूरा अधिकार है। तो इसमें क्या है, गवर्नमेंट हम मेरा तो जीने का अधिकार है, मुझे चोट लगी है, मैं गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जाती हूँ, वो मेरा इलाज नहीं करते तो मैं क्या है उस कोर्ट में जाके बोल सकती हूँ कि इस हॉस्पिटल ने मेरी इलाज नहीं करा। जिस प्रकार से आपने अपनी इसमें हाकिम शेख की स्टोरी पढ़ी हो, हाकिम शेख क्या होते हैं, एक ऑर्गेनाइजेशन से बिलोंग करते हैं जिसमें कि उन्हें एक ट्रेन होते हैं, ट्रेन हादसे में उनके सिर पे चोट लग जाती है, जिसमें कि क्या होते हैं वो आठ हॉस्पिटल्स को बदलते हैं, गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स को, लेकिन उनका इलाज नहीं होता है, क्योंकि गवर्नमेंट ने तो ये बोल रखा था कि राइट टू लाइफ है, सभी को जीने का अधिकार है, लेकिन आठ गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में क्या बहाने मिलते हैं उसको कि यहाँ पर बेड नहीं है, यहाँ पर डॉक्टर नहीं है, यहाँ पर ये चीज़ नहीं है, तो उन्हें आठ हॉस्पिटल बदलने पड़ते हैं, लेकिन उनकी जो सिचुएशन होती है बहुत ज़्यादा ख़राब होती है। तो वो क्या है बाद में क्या कहाँ जाते हैं, वो प्राइवेट हॉस्पिटल में जाते हैं इलाज करवाने के लिए, जिनमें कि उन्हें बहुत ज़्यादा पैसे लगाने पड़ते हैं, क्योंकि प्राइवेट हॉस्पिटल में तो बहुत ज़्यादा पैसे लेते हैं, और उनको सिर पे लगी थी तो बहुत ज़्यादा लगे थे। तो उन सभी ने मिलके जो उनकी जो ऑर्गेनाइजेशन थी उन्होंने क्या बोल दिया था, कोर्ट में गए थे और कोर्ट में उन्हें क्या, उन्हें पूरे के पूरे उन्हें जो प्राइवेट हॉस्पिटल में उनका फीस लगी थी उनकी माफ़ हो गई थी। क्यों हो गई थी? राइट टू लाइफ के कारण, क्योंकि गवर्नमेंट के ये रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि सभी को जीने का अधिकार है, क्योंकि गवर्नमेंट हॉस्पिटल ने ये लापरवाही करी थी, तो इसके अलावा क्या उन्हें पूरा फंड मिला था। तो इसलिए क्या right to life according to constitution, constitution संविधान हमने फर्स्ट चैप्टर में रीड किया कि उसमें गवर्नमेंट हमारा वेलफेयर के लिए काम करती है, हमारी भलाई के लिए काम करती है, जो नहीं करेगी तो क्या हो जाएगी, उसको सज़ा मिलेगी, जैसे कि हमने हाकिम शेख की स्टोरी रीड करी।
प्राइवेट हेल्थ फैसिलिटी देखते हैं। प्राइवेट में कैसा होता है, आपको पता है प्राइवेट होते हैं, वाइड रेंज प्राइवेट हॉस्पिटल्स होते हैं, बहुत अलग अलग जगह आपको बहुत अलग अलग प्रकार के प्राइवेट हॉस्पिटल मिलेंगे, कहीं कहीं मिलेंगे। तो क्या है, the private hospital, there are hospital and nursing homes that privately owned. क्या होते हैं, जैसे कि बड़े आपने सीरियल वगैरह या मूवीज़ वगैरह में देखा हो तो क्या डॉक्टर्स और नर्स होते हैं, गवर्नमेंट क्या है खुद घर घर जाके क्या है लोगों का इलाज करते हैं कई बार, क्योंकि उनके प्राइवेट हॉस्पिटल वो होते हैं, डॉक्टर नर्स होते हैं वो। इसलिए क्या बोलते हैं, जो प्राइवेट हॉस्पिटल्स में क्या है प्राइवेटली किसी डॉक्टर को हम हायर कर सकते हैं अपने लिए। Private health facility are not allowed और कंट्रोल बाय द गवर्नमेंट. ये गवर्नमेंट के अंडर काम नहीं करती हैं क्योंकि वो प्राइवेट खुद ने बना रखे हैं। जिसने डॉक्टर की कोर्स कर लिया वो अपना करवा सकता है कि मैंने हॉस्पिटल खोला, बट उसने सिग्नेचर लेने पड़ेंगे कि मैंने ये ये उसने पूरी फॉर्मेलिटी करवानी पड़ेगी गवर्नमेंट से, फिर वो अपने अकॉर्डिंग काम कर सकता है वहाँ पर। और ये आप देख लो वहाँ पर जो फैसिलिटी होती है, आप लोट ऑफ मनी करो वहाँ पर खर्च करो और आपको जो सर्विस है वो बहुत ज़्यादा ईजिली हो जाएगी। जैसे कि हमने राजन की स्टोरी देखी कि उसने अच्छी फैसिलिटी तो मिली उन्हें, लेकिन क्या है वहाँ पर राजन को अच्छी फैसिलिटी तो मिली लेकिन उसको पैसे बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करने पड़े। Health care and equality in the adequate health care available to all. क्या हमारे आपने हमने देखा कि सभी के लिए इक्वालिटी है, हमने देखा। In India private service are increase fast. हम देख लेते हैं इक्वल है, विदाउट एनी डिस्क्रिमिनेट कोई भी हॉस्पिटल जा सकता है। लेकिन हम ये चीज़ देखें तो प्राइवेट और पब्लिक हॉस्पिटल में डिफ्रेंशिएट देखने को मिलेगा। जो पब्लिक हॉस्पिटल वो धीरे धीरे बढ़ रहे हैं, लेकिन जो प्राइवेट हॉस्पिटल है वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज बढ़ रहे हैं, बहुत लगातार। क्यों बढ़ रहे हैं? क्योंकि जो बड़े बड़े डॉक्टर होते हैं अपनी स्टडी करते हैं वो खुद का हॉस्पिटल खोल लेते हैं। ये होता है एक कमी है। और they are no increase in the public service. Public जो पब्लिक हॉस्पिटल है वो इंक्रीज नहीं हो रहे हैं। दी कॉस्ट और जो प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं उनकी जो कॉस्ट होती है वो बहुत ज़्यादा हाई होती जा रही है। फॉर ए मिडिल क्लास, जो मिडिल क्लास जो पीपल होते हैं वो क्या है ईजिली उनको क्या वो अपना पैसे खर्च करके वो करवा सकते हैं इलाज और उनके लिए बहुत ज़्यादा कठिनाई होती। लेकिन जो पुअर पीपल होते हैं वो तो नहीं करवा सकते, वो तो पूरे स्ट्रेस में आ जाते हैं। उनकी क्या होते हैं ये आप देखो, एक पुअर है उसको कोई बीमारी हो जाती है, ये मान लो कोई भी डिसीजेज हो जाती है, तो क्या डिसीजेज होने के बाद क्या है वो अपना सारा जो पैसा है मनी होता है उसको इस्तेमाल कर देगा उसको बचाने के लिए। बट क्या हो जाएगा दोबारा से पुअर हो जाएगा। ये उनकी सिचुएशन चलती रहती है इन पुअर फैमिलीज़ के अंदर। तो ये क्या हम देख सकते हैं नॉर्मल इंडिया के अंदर भी आप देख लो, जैसे कि कोई अमीर जो लोग होता है वो ईजिली फैसिलिटी करवा लेता है, बट इन जो पुअर पीपल होते हैं वो इसको नहीं करवा सकते और वो गलत काम करने लग जाते हैं इसके अकॉर्डिंग। जैसे कि वो चोरी करने लग जाते हैं अपने उसको करने के लिए। लोगों को ऐसे बढ़ावा मिलता है कि हम इक्वलिटी क्यों नहीं है।
What can be done, हम क्या काम कर सकते हैं? तो एक गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि हर एक जो सिटीज़न होता है, पुअर और रिच हो, उसको किसी प्रकार का डिसएडवांटेज नहीं हो। तो कुछ गवर्नमेंट ने अच्छे अच्छे काम करे हैं जिनको हम रीड करने वाले हैं। हमारा फर्स्ट जो सिस्टम है केरला, हमारी जो गवर्नमेंट है उन्होंने केरला, आपको पता है इंडिया में, इंडिया के अंदर जो हमारी यहाँ पर इंडिया है, यहाँ पर क्या है, केरला पार्ट मिलेगा आपको, ये केरला साइड होता है। तो केरला गवर्नमेंट ने क्या काम करा था, केरला ने 1996 में केरला गवर्नमेंट ने 40% जो उनका बजट आता, हमारे यहाँ पर देश में बजट आता है, बजट क्या होता है कि हम इतना पैसे इस सिस्टम के लिए लगाएंगे, इतना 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 इतना, तो पूरे देश का होता है। लेकिन पूरे देश में से हर एक स्टेट को पैसे दिया जाता है कि आप इतना रखोगे, आप इतना रखोगे, आप इतना रखोगे। तो 1996 में केरला ने क्या करा था, केरला की गवर्नमेंट ने 40% जो पैसा था पंचायतों को दे दिया था। पंचायतों को क्या बोला था उन्होंने कि सभी को, हर एक पर्सन को नॉर्मली क्या अच्छा पानी मिले, अच्छा फूड मिले, वीमेन का डेवलपमेंट हो, एजुकेशन मिल सके, हेल्थ सेंटर पे उन्होंने इम्प्रूव करवाया था 1996 में। तो आप देख सकते हो कि 40% कम नहीं होता, बहुत ज़्यादा होता है, क्योंकि क्या है उसी जो उन्हें पैसे मिलते हैं उन्हीं से उन्हें रोड बनवाने होते हैं, उनसे ब्रिज बनवाने होते हैं, उन्हें स्कूल बनवाने पड़ते हैं। तो आप देख सकते हो पंचायतों को उन्होंने दिया 1996 में पूरी हेल्थ सिस्टम है उसको ज़्यादा इम्प्रूव करवाने के लिए। सेकंड है, हमने इंडिया के अंदर तो देख लिया, अब हम देखते हैं कोस्टा रिका करके। कोस्टा रिका क्या होता है, एक नॉर्थ अमेरिका यहाँ पर होता है, हमारे कॉन्टिनेंट है नॉर्थ अमेरिका, यहाँ पर साउथ अमेरिका होता है। जो बीच वाला पार्ट होता है इसको हम सेंट्रल अमेरिका बोलते हैं। तो सेंट्रल अमेरिका का एक जगह है कोस्टा रिका करके, वहाँ पर क्या है, एक उन्होंने क्या बोल दिया था कि उन्होंने बोला था कि हम आर्मी नहीं रखेंगे, आर्मी की जगह हम जो आपको पता अमेरिका के पास बहुत ज़्यादा आर्मी होती है, बट इन सेंट्रल अमेरिका में एक स्टेट है कोस्टा रिका करके, उन्होंने क्या बोला था, हम अपनी जो आर्मी नहीं रखेंगे, उसकी जगह जो हम आर्मी का पैसा होगा हम हेल्थ सिस्टम पे लगाएंगे। उन्होंने वहाँ की एजुकेशन को अच्छा करवाया। तो आप देख सकते हो कि इससे कितना भला होगा लोगों का। तो इससे क्या है, उन दो गवर्नमेंट के बारे में पढ़ा जिन्होंने अच्छे काम करे। ये वीडियो यहीं तक थी। Thank you for watching. If you like our video then like, share and subscribe my channel.